नमस्कार, मैं प्रिया, धड़ाधड़ तीस खबरों में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं देश प्रदेश की अब तक की प्रमुख खबरों को। देश में बीते दिन कोरोना के तीन लाख छह हजार चौसठ नए केस सामने आए हैं और चार सौ उनचालीस मरीजों की जान चली गई है। पिछले 24 घंटे में दो लाख तैंतालीस हजार चार सौ पंचानवे मरीज रिकवर हुए हैं। कोरोना को मात देने वालों की संख्या बढ़कर तीन करोड़ अड़सठ लाख चार हजार एक सौ पैंतालीस हो गई है। फिलहाल रिकवरी रेट तिरानवे दशमलव शून्य सात प्रतिशत है। वहीं एक्टिव केस में तिहत्तर हजार आठ सौ चालीस की बढ़ोतरी हुई, जिससे इलाज करा रहे मरीजों की संख्या बढ़कर बाईस लाख उनचास हजार तीन सौ पैंतीस पर हो गई है। सक्रिय मामलों की दर पांच दशमलव छह नौ प्रतिशत है और फिलहाल डेली पॉजिटिविटी रेट बीस दशमलव सात पांच प्रतिशत है। वहीं वीकली पॉजिटिविटी रेट सत्रह दशमलव शून्य तीन प्रतिशत है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार विजेताओं से संवाद किया। इस कार्यक्रम में केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्री स्मृति ईरानी, राज्य मंत्री डॉक्टर मुंजपारा महेंद्र भाई और बच्चों के साथ उन्होंने माता पिता और संबंधित जिलों के डीएम भी मौजूद रहे। प्रधानमंत्री ने इस दौरान ब्लॉक चेन टेक्नोलॉजी का उपयोग करके साल 2022 और 2021 के लिए पीएमआरबीपी पुरस्कार विजेताओं को डिजिटल प्रमाण पत्र प्रदान किया। देश के बंटवारे के लिए जिम्मेदार मोहम्मद अली जिन्ना को लेकर अखिलेश यादव के बयान के बाद यूपी की सियासत में गन्ना बनाम जिन्ना के बाद अब पाकिस्तान की भी एंट्री हो गई है। जिन्ना की तरह ही नया विवाद भी समाजवादी पार्टी सपा अध्यक्ष की तरफ से दिए गए बयान के बाद शुरू हुआ है। एक इंटरव्यू में पाकिस्तान भारत का असली दुश्मन नहीं बोलकर अखिलेश यादव ने मौके की ताक में बैठी भारतीय जनता पार्टी को नया हथियार दे दिया। भाजपा ने मुद्दे को लपकते हुए सपा पर जोरदार पलटवार किया और उनसे माफी की मांग की है। महाराष्ट्र में 25 साल के गठबंधन के बाद अब भाजपा जहां विपक्ष में है तो वहीं शिवसेना ने कांग्रेस और एनसीपी के साथ मिलकर सरकार बना ली है, लेकिन दोनों दलों के बीच कई साल बीतने के बाद भी तनाव की स्थिति बनी हुई है। वहीं अब शिवसेना नेता संजय राउत ने कहा है कि यदि हमने भाजपा को उत्तर भारत में मौका नहीं दिया तो आज देश में हमारी पार्टी का पीएम होता। मध्य प्रदेश के इंदौर जिले में कोविड 19 महामारी की तीसरी लहर के जोर पकड़ने के बीच एक निजी चिकित्सक संस्थान की प्रयोगशाला की जांच में पिछले 18 दिन के दौरान कोरोना वायरस के ओमिक्रॉन वेरिएंट के उपवंश यानी कि सब लीनिएज के 21 मामले सामने आए हैं। इनमें छह बच्चे भी शामिल हैं। महाराष्ट्र के कोल्हापुर में सोमवार को एक केमिकल फैक्ट्री में भीषण आग लग गई। आग पर काबू पाने में दमकल की चार गाड़ियां मौके पर तैनात है। अब तक किसी की हताहत होने की खबर निकलकर के सामने नहीं आई थी। न्यूज एजेंसी एएनआई ने हादसे की तस्वीर जारी की है। इनमें आग की भयानक लपटों और काला धुआं उठता हुआ दिख रहा है। आग लगने की वजह अभी तक सामने नहीं आई थी। देश के उत्तर प्रदेश और पंजाब सहित देश के पांच राज्यों में होने जा रहे विधानसभा चुनाव से पहले आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने सोमवार को एक बड़े डिजिटल कैंपेन की शुरुआत की। केजरीवाल ने कहा कि आज से हम एक मौका केजरीवाल को अभियान शुरू कर रहे हैं। इसके साथ ही इसमें दिल्ली के लोग दूसरे राज्य के लोगों को वीडियो बनाकर बता सकेंगे कि आम आदमी पार्टी की सरकार बनने के बाद दिल्ली में क्या क्या अच्छे काम हुए हैं।
दिल्ली पुलिस ने सोमवार को नए दिशा निर्देश जारी कर दिए हैं कि 26 जनवरी को राजपथ पर होने वाले गणतंत्र दिवस समारोह में कोविड 19 वैक्सीन की दोनों डोज ले चुके लोगों को ही शिरकत करने की इजाजत है और साथ ही 15 साल से कम उम्र के बच्चों को कार्यक्रम में आने की अनुमति नहीं है। पुलिस ने यह भी कहा है कि लोगों को राजपथ पर आयोजित होने वाले कार्यक्रम के दौरान मास्क लगाने, सोशल डिस्टेंसिंग बनाकर रखने समेत कोविड संबंधित सभी प्रोटोकॉल का पालन करना होगा। शनिवार देर रात हुई बारिश के बाद इस साल जनवरी में दिल्ली में कुल अट्ठासी दशमलव दो मिलीमीटर वर्षा दर्ज की गई, जो 1901 के बाद से इस महीने में हुई सबसे अधिक बारिश है। आईएमडी के आंकड़ों के अनुसार इससे पहले राजधानी में उन्नीस सौ नवासी में उनासी दशमलव सात मिलीमीटर और उन्नीस सौ तिरपन में तिहत्तर दशमलव सात मिलीमीटर बारिश हुई है। सफदरजंग वेधशाला में छह दिन बारिश दर्ज की गई और इस महीने अब तक अट्ठासी दशमलव दो मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई है। बॉलीवुड एक्ट्रेस अनुष्का शर्मा और विराट कोहली की बेटी वामिका की तस्वीर हाल ही में इंटरनेट पर लीक हो गई। तस्वीर सोशल मीडिया पर आग की तरह फैल गई है और बाद में अनुष्का शर्मा का उनकी बेटी के साथ वीडियो भी सामने आया। अब अनुष्का ने अपने इंस्टाग्राम स्टोरी में लिखा है कि उन्हें नहीं पता चला कि कब तस्वीरें क्लिक कर ली गई। इसके बाद अनुष्का शर्मा को जमकर इंटरनेट पर ट्रोल किया जा रहा है और उन पर ढेरों मीम्स बनाए जा रहे हैं। देश के उत्तर पश्चिमी इलाके और मध्य प्रदेश में ठंड का कहर और ज्यादा बढ़ने वाला है। मौसम विभाग ने बताया कि अगले तीन दिनों में न्यूनतम तापमान में चार से छह डिग्री सेल्सियस की गिरावट आने की आशंका है। पश्चिमी विक्षोभ चक्रवाती सर्कुलेशन के रूप में पंजाब और पड़ोसी इलाके के ऊपर बना हुआ है। हरियाणा के ऊपर चक्रवाती हवाओं का क्षेत्र बना हुआ है। चक्रवाती सर्कुलेशन उत्तरी छत्तीसगढ़ और बिहार में उत्तरी ओडिशा की तरफ बढ़ता दिख रहा है। कार्मिक और प्रशिक्षण विभाग यानी कि डीओपीटी ने हाल ही में आईएएस कैडर नियम उन्नीस सौ चौवन में बदलाव का प्रस्ताव दिया। अगर ये लागू हो जाता है तो केंद्रीय प्रतिनियुक्ति पर आईएएस अधिकारियों की केंद्र की मांग को राज्य सरकार रद्द नहीं कर पाएगी। इस प्रस्ताव के पीछे डीओपीटी का तर्क है कि राज्य केंद्रीय प्रतिनियुक्ति के लिए पर्याप्त संख्या में आईएएस अधिकारियों को नहीं भेज रहे हैं, जिससे केंद्र सरकार का कामकाज प्रभावित हो रहा है। नेताजी सुभाष चंद्र बोस पर आधारित फिल्म बंगाल की झांकी को गणतंत्र दिवस परेड में शामिल नहीं करने का मामला कलकत्ता हाईकोर्ट में पहुंच गया है। इसको लेकर हाईकोर्ट ने पीआईएल दायर किया है। इस पर आज सुनवाई हो सकती है। पंजाब विधानसभा चुनाव में आरोप प्रत्यारोप का दौर जारी है। राज्य के मुख्यमंत्री और कांग्रेस नेता चरणजीत सिंह चन्नी ने दावा किया है कि आम आदमी पार्टी और शिरोमणि अकाली दल ने उन्हें सत्ता से बाहर करने के लिए भाजपा से हाथ मिलाया था। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक चन्नी ने कहा है कि जब से मैंने 111 दिन पहले सत्ता संभाली है, तब से लोगों का मिजाज बदल गया है। इसने हमारे प्रतिद्वंदियों को डरा दिया है, जिन्होंने मिलकर हमला शुरू किया है। कोरोना वायरस के ओमिक्रॉन वेरिएंट से संक्रमित होने का सिलसिला दुनिया भर में जारी है। भारत में यह कम्युनिटी ट्रांसमिशन स्टेज में पहुंच चुका है। इस बीच विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यूएचओ के टॉप ऑफिसर ने कहा कि भले ही डेल्टा की तुलना में ओमिक्रॉन कम गंभीर हो, लेकिन अभी भी खतरा वायरस का बना हुआ है। कोविड नाइन्टीन पर डब्ल्यूएचओ की technical lead Maria Van Kerkhove ने कहा है कि जो लोग ओमिक्रॉन से संक्रमित है उनमें बीमारी का पूरा स्पेक्ट्रम है, वो गंभीर रूप से बीमार हो सकते हैं और मौत भी हो सकती है। उम्रदराज लोगों और जिनका टीकाकरण नहीं हुआ है उनमें ओमिक्रॉन गंभीर नुकसान पहुंचा सकता है।
भारत और चीन के बीच पूर्वी लद्दाख में वास्तविक नियंत्रण रेखा पर सीमा विवाद को लेकर स्थिति नाजुक बनी हुई है। विशेषज्ञों का कहना है कि पड़ोसी मुल्क ने एलएसी को तनावग्रस्त सीमा बनाए रखने सहित तो भारत में से स्थायी दुश्मनी रखने का बीड़ा उठा रखा है। लद्दाख में गतिरोध का हल निकालने के लिए दोनों देश के बीच कई दौरे की सैन्य वार्ता हो चुकी है, लेकिन अभी तक कोई रास्ता नहीं निकल पाया है। कोरोना के ओमिक्रॉन लहर मेट्रो शहर के बाद आने वाले कुछ हफ्तों में छोटे शहरों और गांवों में फैलेगी। आईएमए कोची में कोविड टास्क फोर्स के सलाहकार डॉक्टर राजीव जयदेवन ने ये आशंका जताई है। उन्होंने कहा कि हर लहर में ऐसा ही ट्रेंड देखने को मिला है। डॉक्टर जयदेवन ने एएनआई को बताया कि हर बार लहर पहले हाई मोबिलिटी वाले इलाकों को प्रभावित करती है, जिसमें मेट्रो शहर, छोटे इलाके और फिर गाँव आते हैं। इसलिए अगले कुछ हफ़्ते के भीतर मौजूदा लहर छोटे शहरों या कस्बों या फिर गाँव तक जाएगी। यह एक ट्रेंड है जिसे दुनिया भर में देखा गया है। सीमा सुरक्षा बल कश्मीर सीमांत के महानिरीक्षक राजा बाबू सिंह ने कहा है कि खुफिया एजेंसियों ने यह पुख्ता जानकारी दी है कि सीमा पार गुलाम कश्मीर में 104 से 135 आतंकवादी हर तरफ़ घुसपैठ करने को तैयार बैठे हैं। कुछ गाइड यहाँ से उस पार गए हैं। ऐसी आशंका है कि आतंकियों को भारतीय सीमा में घुसपैठ कराने का जिम्मा उन्हीं को सौंपा गया है। हमारी नज़र लगातार उनकी गतिविधियों पर है, जहाँ तक कि सुरक्षा एजेंसियों ने उनके परिवार पर भी नज़र रखी हुई है। राष्ट्र विरोधी तत्वों को जम्मू कश्मीर की शांति को नुकसान पहुँचाने और इसकी कोई इजाज़त नहीं दी गई है। भारत में जहाँ कोरोना के मामले एक बार फिर से कम होते दिखाई दे रहे हैं, वहीं दुनिया के दूसरे देशों में लगातार ये चिंता का कारण बने हुए हैं। अमेरिका इनमें सबसे आगे है। वहीं विश्व स्वास्थ्य संगठन के यूरोप के निदेशक हंस क्लूज का मानना है कि ओमिक्रॉन वेरिएंट की वजह से ये महामारी एक नए चरण में पहुँच गई है। हालाँकि उन्होंने ये भी कहा है कि हम इस महामारी के अंत की तरफ़ बढ़ रहे हैं। हंस ने एक और बेहद महत्वपूर्ण बात कही है, इस साल के अंत तक महामारी के पूरी तरह से खत्म होने की पहले ये एक बार फिर से जोर पकड़ सकती है। उत्तर प्रदेश में करीब तीन दशक से सत्ता का वनवास झेल रही देश के सबसे बड़े राजनीतिक दलों में से एक कांग्रेस को नया क्लेवर भी रास नहीं आ रहा है। उत्तर प्रदेश में अब कांग्रेस की बागडोर पार्टी की राष्ट्रीय महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा के हाथ में है। प्रियंका गांधी वाड्रा के उत्तर प्रदेश में बिना किसी दल के गठबंधन के 403 सीट पर चुनाव लड़ने के अभियान को ही झटका लगने लगा है। यहाँ पर पार्टी ने जिनको प्रत्याशी घोषित किया, वही लोग पार्टी को छोड़कर अन्य दल का दामन थाम रहे हैं। कोविड 19 महामारी ने निश्चित तौर पर सभी का ध्यान वित्तीय स्थिरता और इंश्योरेंस की ज़रूरत की तरफ़ आकर्षित किया है। हालाँकि वित्तीय स्थिरता संकट के समय में कमज़ोर पड़ सकती है, लेकिन ऐसे वक्त में इसके प्रभावों को संतुलित करने से बीमा बहुत मदद कर सकता है। ऐसे में आज हम आपको एलआईसी के एक प्लान की जानकारी देने वाले हैं। इस प्लान का नाम सरल पेंशन प्लान है। एलआईसी की सरल पेंशन योजना पॉलिसी धारक को बारह हज़ार रुपए की मासिक पेंशन देकर उनकी देखभाल करती है। बॉलीवुड अभिनेता वरुण धवन ने पिछले साल अपने बचपन की दोस्त नताशा दलाल के साथ शादी के बंधन में बंध गए थे। अब सोमवार को वो अपनी शादी की पहली सालगिरह मना रहे हैं। इस मौके पर उन्होंने अपने इंस्टाग्राम पर वैवाहिक बंधन में बंध रहे वक्त की तस्वीर शेयर की है। अभिनेता वरुण धवन ने इस खास मौके पर तीन तस्वीरें शेयर की। पहली तस्वीर में एक्टर अपनी अर्धांगिनी के हाथ पकड़कर शपथ लेते हुए नज़र आ रहे हैं। दूसरी तस्वीर में वो वरमाला की रस्म को पूरा कर रहे हैं। साउथ अफ्रीका ने तीन मैचों की वनडे सीरीज़ तीन शून्य से जीती और क्लीन स्वीप किया। इस हार के बाद कोच राहुल द्रविड़ ने कप्तान का बचाव किया है। मुझे लगता है कि उन्होंने कभी काफ़ी अच्छा काम किया है। मैच में हारने वाली टीम के तौर पर खड़ा होना किसी भी कप्तान के लिए आसान नहीं होता। उन्होंने अभी एक कप्तान के तौर पर महज शुरुआत की है।
भारत में कोरोना वायरस के मामलों में पिछले एक हफ़्ते से तेज़ी हो रही है। हालाँकि देश में 15 फरवरी तक कोविड के मामलों में कमी आएगी। सरकार के सूत्रों ने इसकी जानकारी दी है। सूत्रों ने बताया है कि कुछ राज्यों और मेट्रो शहरों में कोविड के मामले कम होने लगे हैं। इसके अलावा यहाँ पर मामलों में स्थिरता भी देखने को मिल रही है। वैक्सीनेशन की वजह से कोरोना की तीसरी लहर का प्रभाव कम हो गया है। सूत्रों ने आगे कहा है कि स्वास्थ्य मंत्रालय राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के साथ समन्वय कर रहा है। फ़िलहाल देश की चौहत्तर फ़ीसदी आबादी का फुली वैक्सीनेशन हो चुका है। ग्लोबल मार्केट से मिले कमज़ोर संकेतों से सप्ताह के पहले कारोबारी दिन घरेलू शेयर बाज़ार की कमज़ोर शुरुआत हुई। सेंसेक्स अब 1200 अंक या फिर दो फ़ीसदी टूटकर संतावन के स्तर पर आ गया है। वहीं निफ्टी 400 अंक फिसलकर सत्रह के स्तर पर है। आईटी, मेटल, ऑटो, फार्मा और रियलिटी समेत सभी सेक्टर्स में बिकवाली से बाज़ार दबाव बना हुआ है। बाज़ार में भारी गिरावट से निवेशकों को तगड़ा झटका लगा है। उनकी दौलत पांच दशमलव दो आठ लाख करोड़ रुपए घट गई है। आज के कारोबार में सभी सेक्टोरल इंडेक्स लाल निशान से ट्रेड कर रहे हैं। सबसे ज़्यादा गिरावट आईटी, मेटल रियलिटी और ऑटो इंडेक्स में है। ये दो फ़ीसदी से ज़्यादा छूटे हैं। नेताजी सुभाष चंद्र बोस पर आधारित पश्चिम बंगाल की झांकी को गणतंत्र दिवस परेड में शामिल नहीं करने का मामला कलकत्ता हाईकोर्ट में पहुँच गया है। इसको लेकर हाईकोर्ट में पीआईएल दायर दायर की गई है, जिस पर आज सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान मुख्य न्यायाधीश ने सवाल किया कि बस एक दिन और बाकी है, इतनी देर क्यों की गई। मुख्य न्यायाधीश ने फैसले में कहा कि अदालत इस मामले में हस्तक्षेप नहीं करेगा। उत्तराखंड दौरे पर पहुँचे छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने कहा कि आज हम उत्तराखंड में कांग्रेस का कैंपेन सॉन्ग लॉन्च करेंगे और वहाँ हमारी बहुत अच्छी स्थिति है। भाजपा धर्म के आधार पर लोगों को बांटने का काम करती है। यूपी में भी उन्होंने यही किया है और वर्तमान में भी कर रहे हैं। बघेल ने कहा कि भाजपा धर्म का इस्तेमाल कर सत्ता पा चुकी है, लेकिन उन्हें वोट देने वालों को क्या मिला? भारतीय महिला क्रिकेट टीम की सलामी बल्लेबाज स्मृति मंधाना को आईसीसी ने साल के सर्वश्रेष्ठ महिला क्रिकेटर चुना है। आईसीसी ने सोमवार को बयान जारी कर बताया कि भारत की इस बल्लेबाज ने बीते साल कुल मिलाकर 22 इंटरनेशनल मैच खेले थे। इतने मैचों में स्मृति ने अड़तीस दशमलव आठ छह की औसत से 855 रन बनाए थे। इस दौरान उन्होंने एक शतक और पाँच अर्धशतक जमाए। राजकुमार राव और भूमि पेडनेकर की फ़िल्म बधाई हो का पोस्टर जारी कर दिया गया है। इस पोस्टर के साथ ये भी बताया गया है कि यह फ़िल्म सिनेमाघरों में रिलीज़ होगी। इस फ़िल्म के पोस्टर में राजकुमार राव एक पुलिस ऑफिसर की भूमिका में नज़र आ रहे हैं, जो सर पर दूल्हे का सेहरा पहने हुए हैं और भूमि पेडनेकर उनकी पत्नी के किरदार में दिखाई दे रही हैं। इस फ़िल्म के ट्रेलर के रिलीज़ डेट की भी घोषणा कर दी गई है। इसका ट्रेलर कल रिलीज़ किया जाएगा। ट्रैवल एसोसिएशन ऑफ़ India ने बजट से पहले सरकार से कुछ मांग रखी है। टी ए ए आई ने वन India वन टूरिज़्म की नीति अपनाने की मांग की है। इसके ज़रिए ट्रैवल इंडस्ट्री के लिए वन टैक्स स्ट्रक्चर लागू करने की मांग भी की गई। ट्रैवल इंडस्ट्री की मांग है कि सरकार आगामी आम बजट में इस नीति को लागू करे। अगर टैक्स स्ट्रक्चर की नई नीति लागू होती है तो कोरोना से बदहाल और बेहाल ट्रैवल इंडस्ट्री को उबरने में मदद मिलेगी। इस कदम से हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री को भी मदद मिलेगी।
कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है पवन गोस्वामी, संजीत कुमार, नुन्नू कुमार, विनोद कुमार राज, चिराग कुमार, कृष्णा यादव, अरविंद अरविंद, व्यास मुनि, चुन्नू कुमार, अंशु कुमारी, काजल कुमारी, मोहम्मद फैजान, कमलेश कुमार, नीतीश कुमार, प्रियांशु सिंह। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार भारत बनाम साउथ अफ्रीका के बीच खेले गए मुकाबले में भारतीय टीम को मिली हार का अहम कारण क्या हो सकता है? अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। देश प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।